Hello friends, how are you? I think all are fine. So let's start new video. Regular शिक्षक भर्ती से रिलेटेड बार बार students के मैसेज आते रहते हैं कि मैम हरियाणा कौशल रोजगार निगम के अंदर सुनने में आया है कि जो रिक्रूटमेंट है वो तेज़ी, क्योंकि जो एक बार बीच में प्रोसेस को रोक दिया गया था तो ये कह रहे थे कि भाई इसके अंडर भर्ती नहीं होगी, तो गवर्नमेंट्स का जो माइंड सेट है वो क्लियर नहीं हो पा रहा है कि इसके अंडर क्या कुछ करना है। और जैसा कि पहले बताया जा रहा था कि फ्रेशर कैंडिडेट्स का अभी तक कोई भी रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट नहीं हुआ है, ओनली एक्सपीरियंस का भी उन्हीं का हो रहा है जिनके की ईपीएफ वगैरह जो एम्प्लॉयज़ नंबर्स जिनको दिया गया है उन्हीं का हो रहा है, और उनके भी जो एक्सपीरियंस है उसको वेरीफाई करने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। तो क्या कुछ कहना है HSSC चेयरमैन साहब का रेगुलर शिक्षक भर्ती के बारे में, और हरियाणा कौशल रोजगार निगम के अंडर क्या क्या भर्तियों का क्या कुछ चल रहा है, इन सभी के बारे में जानते हैं इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं। उससे पहले जो आज की डाट निकल के आया है, अनुबंध आधार की नौकरियों में भर्तियां तेज, कौशल रोजगार निगम के अट्ठाईस हज़ार सात सौ सतासी लोगों को दिया जॉब का ऑफर, बारह हज़ार तीन सौ नौ ने किया ज्वाइन, अनुभव के सत्यापन का काम चल रहा है ढीला, आउटसोर्सिंग कर्मियों के अनुभव का सैंतीस प्रतिशत वेरिफिकेशन हुआ है। तो अभी तक जिन्होंने अप्लाई किया था उनका सिर्फ थर्टी सेवन परसेंट का वेरिफिकेशन हो पाया है। तो थोड़ा सा जो आ, उनकी जो नौकरियां हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस पर उनमें जो है तेज़ी देखने को मिली है। अभी तक जो है अट्ठाईस हज़ार सात सौ सतासी लोगों को जॉब का ऑफर और बारह हज़ार तीन सौ नौ को ज्वाइन करने की बात कही गई है। सबसे बुरा हाल जो है वो टीचिंग डिपार्टमेंट्स का है। आप यहाँ पे देख सकते हो 26 बहुतकनीकी संस्थानों में से सिर्फ 8 में नियमित प्रिंसिपल है, तीस हज़ार विद्यार्थी जिसमें पढ़ाई कर रही हैं, यानी कि तीस हज़ार students जिसमें पढ़ाई कर रही हैं, ओनली एंड ओनली आठ जो है नियमित प्रिंसिपल है। तो आप ये देख सकते हो ये है स्टाफ की स्थिति। प्रिंसिपल 26 होने चाहिए लेकिन खाली पद कितने हैं, अठारह, यानी कि सिर्फ आठ प्रिंसिपल हैं। टीपीओ छब्बीस होने चाहिए लेकिन सत्रह हैं। H O D one seven nine होने चाहिए, वन फोर्टी फोर खाली पद हैं। सीनियर लेक्चरर वन एक सौ बानवे पद स्वीकृत है लेकिन खाली अठहत्तर हैं। और लेक्चरर के भी बहुत सारे पद खाली है, प्रोग्रामर के, फॉरेन इंस्ट्रक्टर के। तो ये बात समझ में नहीं आ रही, हर एक डिपार्टमेंट्स में इतने इतने पद खाली हैं फिर भी गवर्नमेंट जो है तैयार नहीं है रेगुलर भर्ती करने को।
और जो आपको पता ही होगा कि हरियाणा कौशल रोज़गार निगम के अंडर जो भर्तियाँ की जा रही हैं वो एक्सपीरियंस बेस पे की जा रही है, जिसका कि बहुत ही ज़्यादा जो लॉस है वो सबसे ज़्यादा फ्रेशर्स कैंडिडेट्स को हो, होगा, जो कि बहुत ही अच्छी तैयारी करने करने में लगे हुए हैं। पहले अपनी htet की तैयारी करने में लगे हुए थे, अब जो है उनको ये लगा कि भी स्क्रीनिंग एग्ज़ाम होगा, री एडवर्टाइजमेंट होगा, इस चीज़ की तैयारी करने में लगे हुए हैं। और जो हमारे HSSC चेयरमैन साहब हैं उनका यही कहना है कि अभी तक जो है एडवर्टाइजमेंट बनकर नहीं आया और जब भी एडवर्टाइजमेंट बनकर आएगा तो आपको उसकी जो है उसी टाइम रिलीज़ कर दिया जाएगा, हमारी तरफ से कोई भी ढील बरती नहीं जाएगी। तो बिल्कुल बात भी बिल्कुल सही है, जब टॉप लेवल से ऑर्डर आता है तभी जो है कुछ जो नीचे वाले पर्सनस हैं वो कर पाते हैं, अपने पास से जो जो रूल एंड रेगुलेशन है वो सभी फॉलो करने पड़ते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो है बुरा हाल टीचिंग्स डिपार्टमेंट्स में है। इतनी वैकेंसीज़ खाली हैं, thirty eight thousand plus vacancies खाली हैं, लेकिन कहीं पर भी कोई भी जो है रेगुलर वैकेंसीज़ आने का नियमित प्राध्यापक न होने से अनुबंधित प्राध्यापकों के कारण शिक्षा का स्तर गिर रहा है। एक एक शिक्षक के पास कई जिम्मेदारी है जिससे काम का बोझ पड़ रहा है। नियमित प्राध्यापक न होने के कारण दाखिला होने के बावजूद बड़ी संख्या में विद्यार्थी कोर्स बीच में ही छोड़ के जा रहे हैं। स्टाफ न होने से संसाधनों के विभिन्न विभागों में करीब पंद्रह हज़ार सीटें खाली हैं। तो ये समझ में नहीं आ रहा कि इतनी वैकेंसीज खाली हैं तो गवर्नमेंट कंप्लीट करने की कोशिश क्यों नहीं कर रही, जब इसके लिए एलिजिबल पर्सन्स इतने बैठे हैं कि रोड पे बेरोजगारों का जो है पाँच पाँच चार चार हज़ार रुपये में उनको जो भी ऑफ़र नहीं हो रही। कई डिपार्टमेंट्स कई जगह तो इतना बुरा हाल है कि PhD कैंडिडेट्स को भी धक्के खाने पड़ रहे हैं। ठीक है, तो क्वालिफिकेशन मैटर नहीं करती क्योंकि बहुत ही ज़्यादा बेरोज़गारी हो चुकी है, कई साल हो गए हैं वैकेंसी आए हुए, बच्चों ने PhD करके बीएड करके सभी अपने htet क्लियर करके तीन तीन बार htet क्लियर करके बैठे हैं और कोई भी रोज़गार सरकार देने में कामयाब नहीं हो पाई है। सो जो शिक्षा मंत्री जी से इस्तीफ़ा लीजिए, नए मानवीय मुख्यमंत्री जी से क्यों नहीं ले रहे? शिक्षा जगत में सबसे बुरे हालात है, सबसे बुरे दौर से शिक्षक गुजरे, स्कूल कॉलेज बहुत तकनीकी शिक्षण संस्थान में सबके बुरे हाल है। इतने इतना बुरा होने पर इसकी जिम्मेवारी कौन लेगा? बिल्कुल सही बात है। ये क्वेश्चन अगर मुख्यमंत्री से पूछा जाए कि भाई इतनी बेरोज़गारी है और इसके लायक जो कैंडिडेट्स है वो बाहर धक्के खा रहे हैं, तो इसकी जो जिम्मेवारी है वो किस। और जो अब आप देख सकते हो कि हरियाणा में जो अनुबंध आधार पर है नौकरियों की भर्ती तेज हुई है, इसके पीछे क्या वजह है? इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट का एक ही मकसद है कि जो वैकेंसीज दी जाएंगी वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पर देकर एक बार जो है उनको फिल कर लिया जाएगा, फिर जो डाटा तैयार किया जाएगा कि भाई हमने इतना रोज़गार दिया, उनमें इन सबको ऐड कर दिया जाएगा। ये नहीं देखा जाएगा क्योंकि जब रोज़गार का जो डाटा तैयार किया जाता है कि किस गवर्नमेंट ने कितना रोज़गार दिया, तो वहाँ पर ये नहीं देखा जाता कि परमानेंट है या कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है, सिर्फ और सिर्फ लोगों को कितना रोज़गार दिया गया यही देखा जाता है। और हरियाणा राज्य में कौशल रोज़गार निगम से इन सभी को जो स-, जो खाली डिपार्टमेंट्स हैं उन सभी को भरने की कोशिश की जा रही है, ताकि एक जो अच्छा आंकड़ा वो है गवर्नमेंट के द्वारा तैयार किया जा सके कि भाई इतना रोज़गार देने में हरियाणा सरकार सक्षम हुई। लेकिन जो इसकी रियलिटी है वो आप सभी जानते हैं, हम इसके बिल्कुल भी खिलाफ नहीं हैं गवर्नमेंट्स के, लेकिन जो शिक्षकों के साथ इन, अ, ये लगातार करते आ रहे हैं, बार-बार जो है टाइम पीरियड को एक्सटेंड करते आ रहे हैं, भी री एडवर्टाइजमेंट होगी, खाली होंगे, ये होंगे, वो होंगे। अब तो जो है पदों का भी पता चल गया है, फिर भी कोई भी कदम जो है आगे नहीं उठाया जा रहा है। तो बार-बार जो है स्टूडेंट इससे मेंटली इतने टॉर्चर हो रहे हैं कि बता नहीं सकते, क्योंकि कैंडिडेट्स के हर बार यही मैसेज आते हैं कि मैम क्या कोई अपडेट इन्फॉर्मेशन मिली, क्या कोई अपडेट इन्फॉर्मेशन मिली। लेकिन इससे रिलेटेड कोई भी अगर हमें अपडेट इन्फॉर्मेशन मिलती है तो आपको ज़रूर प्रोवाइड करवाते हैं, लेकिन उस इन्फॉर्मेशन का क्या फ़ायदा आप बताओ, जब तक एडवर्टाइजमेंट नहीं आएगा। बार-बार ये कह देते कि भाई हमारी तरफ से तो प्रोसेस चल रहा है, हम तो उसका वेट कर रहे हैं, जब भी आएगा। कोई भी ये मानने को तैयार नहीं है कि इसमें जो है हमारी गलती है, क्योंकि गलती अगर एक्सेप्ट की जाए तो उसको सुधारा जा सकता है, लेकिन कहीं पर भी इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया गया। सभी ये कह रहे हैं कि भाई प्रोसेस चल रहा है, प्रोसेस चल रहा है, और तीन साल हो गए इस प्रोसेस को, पता नहीं ये प्रोसेस कितने साल और चलता रहेगा। तो इसके लिए सभी को मिलकर एक कदम उठाना होगा, तभी कुछ हो सकेगा। ऐसे बात करने से या फिर ऐसे सिर्फ कमेंट करने से बात नहीं बनेगी। तो आपकी क्या राय है, आपका क्या सजेशन है, आप गवर्नमेंट्स के बारे में या फिर वैकेंसी जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे की जा रही हैं आप उसके समर्थन में हो या रेगुलर टीचर वैकेंसी आए तभी आप जो है सेटिस्फाई होगे, इन सभी के बारे में ज़रूर कमेंट बताइएगा। क्योंकि कई कैंडिडेट्स के मैसेज आए थे कि मैम अगर कॉन्ट्रैक्ट पे वैकेंसी हो रही है तो इसमें क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, तो प्रॉब्लम यही है कि जो कैंडिडेट्स जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पर लग जाते हैं, आप उनसे पूछ के देखिएगा, जो उनका मेंटली सेटिस्फेक्शन है वो नहीं हो पाए हो पाता है, और जो अपना पूरा जो कंसंट्रेशन है वो students के ऊपर नहीं अपने फ्यूचर पर ही रहता है कि कहीं उसकी जॉब ना चली जाए, उसकी जॉब सिक्योरिटी नहीं रहती, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के बारे में आप अच्छे तरह से जानते हो, पढ़े लिखे हो भाई, इस चीज़ के बारे में फुल नॉलेज है आपको, तो आपकी जो राय है वो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। So thank you so much and please share and subscribe my channels. Thank you. और आपकी जो भी क्वेरी है वो भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.